Hello बच्चों, पिछले क्लास में हमने देखा था tautomerism के बारे में चीजें जानी थी। Tautomerism क्या होता है ये चीज समझा था, कौन कौन से स्ट्रक्चर्स आपके tautomerism शो कर सकते हैं इस चीज के बारे में हमने जाना था। उसके बाद हमने बातें करी थी स्टेबिलिटी ऑफ टॉटोमर्स के बारे में कि कौन सा टॉटोमर ज्यादा स्टेबल होगा, कौन सा टॉटोमर कम स्टेबल होगा। इसके बारे में आपको एक जनरलाइज स्टेटमेंट दिया था कि इन जनरल कीटो फॉर्म ज्यादा स्टेबल होगा इनॉल फॉर्म से। Keto form is more stable than enol form. इसके एक दो एक्सेप्शंस भी आए थे, तो एक्सेप्शंस के लिए आपको बस दो ही चीजें ध्यान रखनी थी। रेजोनेंस एक एक्सटेंट बढ़ गया था, रेजोनेंस हो रहा था एक में, और दूसरा हाइड्रोजन बॉन्ड फॉर्म हो रहा था। सिर्फ यही दो केस थे, और अरोमेटिसिटी, सिर्फ यही तीन केस थे जिस केस में इनॉल फॉर्म ज्यादा स्टेबल हो जा रहा था कीटो फॉर्म से। इसके अलावा बाकी सारे केसेस में आप क्या देख रहे थे, कीटो फॉर्म ज्यादा स्टेबल है इनॉल फॉर्म से। आज हम लोग बात करते हैं, इसी चीज को आगे बढ़ाते हैं इनॉल कंटेंट को लेकर। एग्जाम्पल से आगे बढ़ते हैं। आपको आपके पास एक ये कीटो फॉर्म है, ये टॉटोमराइज करेगा, टॉटोमराइज करके ये बनाएगा इनॉल फॉर्म। कीटो फॉर्म है, टॉटोमराइज करके ये बनाएगा इनॉल फॉर्म। अब आपको ये चीज पता है हमारे पिछले क्लास के डिस्कशन से कि ये ज्यादा स्टेबल है और ये लेस स्टेबल है। तो जेन्युइन सी सोचने वाली बात है, जो कम स्टेबल चीजें हैं वो ज्यादा सर्वाइव करती हैं या जो ज्यादा स्टेबल चीजें हैं वो ज्यादा सर्वाइव करती हैं। जाहिर सी बात है जो चीज स्टेबल है वो रुकेगी, वही चीज बनना चाहेगी। हम लोग फिजिकल केमिस्ट्री में भी थर्मोडायनेमिक्स में यही चीज देखे थे, जो ज्यादा स्टेबल होता है रिएक्शन उसी तरफ आगे बढ़ता है, उसका कॉम्पोजिशन ज्यादा होता है, राइट। तो वही चीज देखें, आपसे अगर पूछा जाए इन दोनों का एक इक्विलिब्रियम होगा, मान लेते हैं ऐसा कोई क्वेश्चन रहे कि इन दोनों का एक इक्विलिब्रियम होगा, उस इक्विलिब्रियम पोजीशन पे <clears throat> किसका अमाउंट ज्यादा होगा? <clears throat> आपसे पूछा जाए कि उस इक्विलिब्रियम पोजीशन पे इनॉल का फॉर्म ज्यादा एग्जिस्ट करेगा या कीटो का फॉर्म, तो जाहिर सी बात है आपका आंसर क्या होगा, कीटो फॉर्म ज्यादा स्टेबल है तो कीटो फॉर्म ज्यादा एग्जिस्ट करेगा। Clear? Now this thing is represented by enol content. This simply represents percentage of enol.
इनॉल कितना एग्जिस्ट करेगा। तो इस केस में मान लेते हैं इसका x percent हो गया, इसका y percent हो गया। तो पहला स्टेटमेंट क्या हो जाता है, x plus Y बराबर हंड्रेड। क्यों? क्योंकि आपके पास सिस्टम में यही दो चीजें हैं, एक ही है एक ही है, आपस में इंटर कन्वर्ट हो रहे हैं, राइट। तो इन दोनों का सम, इसका x percent तो इसका क्या हो जाएगा हंड्रेड माइनस एक्स या y percent, उन दोनों का सम हमेशा क्या होगा hundred percent. Clear? Second statement आप यहां पे क्या बोल सकते हैं, x x is greater than y। X greater than y आप क्यों बोल सकते हैं? Because keto form is more stable. Clear? Keto form ज्यादा स्टेबल है इसलिए इसका परसेंटेज ज्यादा होगा और यही आपका है इनॉल कंटेंट। मेरे हिसाब से क्लियर होगा इनॉल कंटेंट क्या रिप्रेजेंट करता है, परसेंटेज ऑफ इनॉल, कितना इनॉल एग्जिस्ट करेगा। क्लियर है? तो आपका ये चीज क्लियर है, कोई कंफ्यूजन? अब हम आगे बढ़ते हैं, इसी चीज को आगे बढ़ाते हैं, लिखेंगे enol content depend on three factors. तीन फैक्टर पे इनॉल कंटेंट डिपेंड करता है। पहला फैक्टर क्या हो गया, स्टेबिलिटी ऑफ इनॉल। जिसका इनॉल ज्यादा स्टेबल होगा उस इनॉल का परसेंटेज ज्यादा होगा या इनॉल कंटेंट उस पर्टिकुलर इनॉल का ज्यादा होगा। क्लियर है ये चीज? तो सिंपल सिंपल आपको क्या देखना है, स्टेबिलिटी ऑफ इनॉल के बारे में। सेकंड चीज जो आपको देखनी है वो है टेम्परेचर, और थर्ड चीज जो है आपको जो देखनी है वो है सॉल्वेंट। यही तीन फैक्टर हैं जिसपे इनॉल कंटेंट आपका डिपेंड करता है। तो बारी बारी से तीनों चीजों को देखते हैं। सबसे पहले आ जाते हैं स्टेबिलिटी ऑफ इनॉल पे। तो टॉपिक डालेंगे स्टेबिलिटी ऑफ इनॉल। पहला पॉइंट आया आपका Stability of enol. तो अभी हमने बात करी है जो चीज ज्यादा स्टेबल होती है वो ज्यादा एग्जिस्ट करना चाहती है, ये चीज हमने बात कर ली है। तो जो इनॉल ज्यादा स्टेबल होगा उसका इनॉल कंटेंट, उसका परसेंटेज जाहिर सी बात है ज्यादा एग्जिस्ट करेगा, तो परसेंटेज भी क्या हो जाएगा, हायर। तो सिंपल सा रिलेशन है, higher the stability of enol form, higher is the enol content. जिस इनॉल का स्टेबिलिटी ज्यादा होगा उसका इनॉल कंटेंट भी ज्यादा होगा। ये सिंपल सा स्टेटमेंट है। अब इसको अप्लाई कैसे करते हैं, तो इस चीज के बारे में बात करते हैं। मान लेते हैं एग्जांपल के लिए आपके पास तीन स्ट्रक्चर दिए हैं। कौन सा स्ट्रक्चर है? एक है आपका C H three C double bond O C H three, एक ये स्ट्रक्चर है, दूसरा स्ट्रक्चर है आपका ये स्ट्रक्चर, और तीसरा स्ट्रक्चर कर लेते हैं C H three C H two C H three कर लिया, ये ये C H three C H two C H O कर लिया, और ये स्ट्रक्चर कर लिया। मेरे हिसाब से आप एक बार चेक करेंगे क्या तीनों टॉटोमराइज कर सकते हैं। तो टॉटोमराइज करने का सिंपल सा कंडीशन है भाई, क्या पाई बॉन्ड होना चाहिए और उसके कॉन्जुगेटेड कार्बन पे, उसके कॉन्जुगेटेड पोजीशन पे हाइड्रोजन होना चाहिए। तो पाई बॉन्ड है, कॉन्जुगेटेड पोजीशन पे देखिए हाइड्रोजन है, कॉन्जुगेटेड पोजीशन देखिए हाइड्रोजन है, कोई दिक्कत? पाई बॉन्ड है, कॉन्जुगेटेड पोजीशन पे हाइड्रोजन है, वो भी करेगा। पाई बॉन्ड है, कॉन्जुगेटेड पोजीशन पे हाइड्रोजन है, ये भी करेगा। तो सबसे पहले आप क्या काम करेंगे, आपको क्या कंपेयर करना है, इनॉल कंटेंट। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, इनका इनॉल फॉर्म बना देंगे। तो सबका सबसे स्टेबल स्टेबल इनॉल फॉर्म बना लेते हैं। इसका क्या हो जाएगा enol form, C H three C H O H H, clear. इसका इनॉल फॉर्म ये हो गया। इसका इनॉल फॉर्म देखते हैं क्या होगा, जो स्टेबल वाला है वही बना रहे हैं अभी। इस स्ट्रक्चर का इनॉल फॉर्म ये हो गया, इस स्ट्रक्चर का इनॉल फॉर्म बना लेते हैं।
एक बार आप खुद से ट्राई करें, आप ये तीन स्ट्रक्चर पे पहुंच रहे हैं या नहीं पहुंच रहे। इस स्ट्रक्चर के दो पॉसिबल इनॉल फॉर्म हो सकते थे, एक इधर से बना सकते थे लेकिन वो लेस स्टेबल होता। पिछले क्लास में आपको स्टेबिलिटी ऑफ इनॉल भी कंपेयर करना बताया था। इसमें हम क्या देखते हैं, डबल बॉन्ड की स्टेबिलिटी के बारे में बात करते हैं। जितना ज्यादा अल्काइल ग्रुप्स डबल बॉन्ड पे जुड़े हुए होंगे उतना ज्यादा स्टेबिलिटी होगा। ठीक है, यहां पर दो जुड़े हुए, क्लियर है। अब उस लॉजिक से आगे बढ़ते हैं तो आप क्या देख रहे हैं, जो कॉन्जुगेटेड सिस्टम है इनॉल वाला वो हर जगह सेम है। क्लियर। आपको देखना है स्टेबिलिटी ऑर्डर, तो आपके हिसाब से सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी किसकी है? यहां पे देखिए एक सी एच थ्री, दो सी एच थ्री, क्लियर। तो छह हाइड्रोजन है जो कि हाइपर कंजुगेशन शो करेंगे, जो कि स्टेबिलिटी बढ़ाएंगे। आपको बोला था जीओसी रिवीजन करने के लिए, तो एक बार जीओसी देख लेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा कि ये सबसे ज्यादा स्टेबल है। तो इसको मैं वन मान लेता हूं, ये सबसे ज्यादा स्टेबल हो गया, तो one is most stable. Stability order की अगर बात करें, स्टेबिलिटी ऑफ इनॉल की बात करते हैं, तो वन is most stable. उसके बाद देखेंगे, उसके बाद देखेंगे तो इसमें एक ही सी एच थ्री जुड़ा हुआ है, इसमें टू डिग्री है, दो अल्काइल ग्रुप जुड़े हुए हैं, राइट। या हाइपर कंजुगेशन से भी आप देख सकते हैं, इसमें चार हाइपर कंजुगेशन है और इसमें तीन हाइपर कंजुगेशन है। तो जाहिर सी बात है ज्यादा स्टेबल कौन हो गया, तो टू बोल लीजिए, इसको थ्री बोल लीजिए। तो वन सबसे ज्यादा स्टेबल, फिर टू, फिर थ्री। तो इनॉल का स्टेबिलिटी ऑर्डर मेरे को पता चल गया। अब यहां पे पढ़ेंगे, higher the stability of enol form, higher is the enol content. That means enol का जो स्टेबिलिटी ऑर्डर है वही इनॉल कंटेंट का ऑर्डर होगा, करेक्ट है, वही चीजें कहना चाह रहा है। तो आप यहां पे अगर डिसाइड करें ऑर्डर ऑफ इनॉल कंटेंट क्या होगा, तो सेम ऑर्डर होगा जो स्टेबिलिटी ऑफ इनॉल का है। क्या होगा भाई, one greater than two greater than three. कोई कंफ्यूजन? तो पॉइंट ये है, आपको इनका स्टेबिलिटी चेक करने आना चाहिए। स्टेबिलिटी चेक करने आता है, ये क्वेश्चन एकदम बेसिक क्वेश्चन है, एकदम बच्चों वाला क्वेश्चन है जो कि हर कोई कर सकता है। बस आपको एक बार जीओसी थोड़ा सा रिवाइज करना पड़ेगा। क्लियर है आइयो? इस पॉइंट में किसी को कोई दिक्कत नहीं है। एक दो एग्जांपल और देखते हैं, आपको और ज्यादा क्लियर हो जाएगा। लिखेंगे, बच्चों ये आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है, आपको वही चीज कंपेयर करनी है कि कंपेयर इनॉल कंटेंट। आपके सामने तीन स्ट्रक्चर दे रखे हैं, तो सबसे पहला काम आप क्या करेंगे, पिछले क्वेश्चन में भी हमने किया है, सबसे पहला काम आप क्या करेंगे, इनका इनॉल फॉर्म बना लेंगे। बना लेते हैं, चलिए। तो सबसे पहले आपको चेक करना पड़ेगा Tautomerism शो हो रहा है या नहीं हो रहा। करने का तरीका क्या है, आप देखेंगे पाई बॉन्ड तीनों में प्रेजेंट होना चाहिए, बिल्कुल है तीनों में प्रेजेंट। फिर आप क्या देखेंगे, कॉन्जुगेटेड पोजीशन पे हाइड्रोजन होना चाहिए या अल्फा पोजीशन पे हाइड्रोजन होना चाहिए। तो देखेंगे यहां पर भी ये अल्फा हाइड्रोजन अल्फा पोजीशन है या कॉन्जुगेट पोजीशन है, डबल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड इस कार्बन पे देखेंगे तो हाइड्रोजन प्रेजेंट है, it will show tautomerism, कोई दिक्कत नहीं है। यहां पर देखेंगे तो double bond single bond double bond single bond hydrogen, conjugate position पे हाइड्रोजन प्रेजेंट है, ये भी करेगा। यहां पर भी देखेंगे उसी तरह से, तो यहां पर भी हाइड्रोजन प्रेजेंट है। That means तीनों के तीनों Tautomerism शो कर रहे हैं, ठीक है। अब बना लेते हैं स्ट्रक्चर के टॉटोमेराइजेशन, टॉटोमर्स इसके क्या बनेंगे, इनॉल फॉर्म क्या होगा। आप देख सकते हैं ये सारे क्या हैं, कीटो फॉर्म है, सारे क्या हैं, कीटो फॉर्म। तो इनका इनॉल फॉर्म बनाएंगे, क्या करेंगे, पिछले क्लास में इसके बारे में बहुत डिटेल में हमने बात करी थी। इस हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन्स को क्या करेंगे, यहां पर ले जाएंगे, ये चीज बाहर निकलेगी और इस हाइड्रोजन को माइग्रेट करके यहां पे ले जाएंगे, राइट। तो ये आपका इनॉल फॉर्म हो गया। किसका बनाएंगे अगर इनॉल फॉर्म, तो क्या बनेगा, सेम काम करें, यहां पर बॉन्ड हाइड्रोजन के साथ है, इस इलेक्ट्रॉन को यहां पर ले जाएं। जब ये इलेक्ट्रॉन यहां पर जाएगा तो ये जो पाई इलेक्ट्रॉन है ये रिपेल होगा, रिपेल होके कहां पे जाएगा, इस एटम पे। ये इलेक्ट्रॉन रिपेल होके कहां पे जाएगा, यहां पर। कोई कंफ्यूजन? और ये फाइनली जो H निकला वो O के साथ लग जाएगा, आपका स्ट्रक्चर क्या बनेगा, करेक्ट। सेम काम यहां पर भी करें, कार्बन और हाइड्रोजन का बॉन्ड है, इसके इलेक्ट्रॉन्स जाएंगे यहां पर, ये इलेक्ट्रॉन रिपेल होके ऑक्सीजन के पास, इनॉल फॉर्म बनाएंगे, क्या बनेगा, करेक्ट। अब सिंपल सा लॉजिक है, आपको क्या करना है, इनॉल फॉर्म तीनों का बना लिया है, आपको करना है इन तीनों के इनॉल फॉर्म को कंपेयर। देखिए स्टेबिलिटी जितना ज्यादा होगा इनॉल फॉर्म का, उतना ज्यादा इनॉल कंटेंट होगा, उतना ज्यादा इनॉल फॉर्म एग्जिस्ट करना चाहेगा। तो आपको सिंपल इनॉल फॉर्म की स्टेबिलिटी कंपेयर करनी है। चलिए स्टेबिलिटी कंपेयर करते हैं। तो मेरे हिसाब से आपको इन तीनों स्ट्रक्चर में एक स्ट्रक्चर तो अरोमेटिक दिख रहा है, उसको आंख बंद करके सबसे स्टेबल बोल देंगे। सबसे ज्यादा स्टेबल कौन है? Third, phenol, aromatic compound. तो स्टेबिलिटी ऑर्डर सबसे ज्यादा स्टेबल कौन है? थ्री। क्यों है थ्री सबसे ज्यादा stable? Because this is aromatic. उसके बाद वन और टू में कंपेयर करना है, तो वन और टू में देखेंगे इसमें और इसमें, इसमें लेवल ऑफ रेजोनेंस ज्यादा है, एक्सटेंट ऑफ रेजोनेंस ज्यादा है, इसमें एक्सटेंट ऑफ रेजोनेंस कम है, राइट। इसमें पूरा कॉन्जुगेशन देखिए, ऑक्सीजन के लोन पेयर से लेकर पूरा यहां तक है, इसमें कहां है? सिर्फ यहां तक। तो इन दोनों में ज्यादा स्टेबल कौन है? जिसमें रेजोनेंस ज्यादा हो रहा है। रेजोनेंस किसमें ज्यादा हो रहा है? सेकंड स्ट्रक्चर में। तो थ्री, ये किस बेसिस पे आपने डिसाइड किया? एक्सटेंट ऑफ रेजोनेंस के बेसिस पे। अब एक बार आपको ये चीज क्लियर हो गई, आपने स्टेबिलिटी ऑर्डर किसका निकाल लिया? इनॉल फॉर्म का। तो थ्री का इनॉल फॉर्म टू के इनॉल फॉर्म से ज्यादा स्टेबल है और टू का इनॉल फॉर्म वन के इनॉल फॉर्म से ज्यादा स्टेबल है। अब आपको रिलेशन पता है, इनॉल कंटेंट निकालना है, मतलब परसेंटेज ऑफ इनॉल निकालना है, किसका परसेंट ज्यादा होगा, जो ज्यादा स्टेबल होगा। तो आपका इनॉल कंटेंट का ऑर्डर भी क्या हो जाएगा, यही। तो order of enol content three two one. कोई दिक्कत है इस चीज में किसी को भी? I hope इस क्वेश्चन से काफी हद तक क्लियर हो गया होगा कि आपको करना क्या है, कैसे प्रोसीड करना है। कोई डाउट, कोई कंफ्यूजन नहीं? नोट करेंगे फटाफट, फिर हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ठीक है बच्चों, पिछला क्वेश्चन मेरे हिसाब से आपको समझ में आ गया था। इस क्वेश्चन पे आते हैं। ये क्वेश्चन भी लगभग लगभग वही है। आपको क्या करना है, सबका इनॉल फॉर्म बनाना है और उस इनॉल फॉर्म को कंपेयर करना है। उसके बाद एक छोटे से चीज को मैं जनरलाइज करूंगा और उसके बाद और क्वेश्चंस बनाएंगे। खैर, सबसे पहला काम क्या करेंगे, देखिए मैं आपको क्वेश्चन दे रहा हूं, that means tautomerism possible है, तो उस बारे में हम नहीं सोचेंगे, हम सीधे इसका इनॉल फॉर्म बनाएंगे। इनॉल फॉर्म पहले का बनाएं, क्या बनेगा? C H two O H C H three, इसका क्या बनेगा? C H two O H O C two H five, और इसका क्या बनेगा? C two H five O H C H। ये तीन आपके इनॉल फॉर्म बनेंगे। पहले स्ट्रक्चर का बहुत बार आपने बना लिया, ये चीज तो अब याद भी हो गई होगी। सेकेंड स्ट्रक्चर आपको एस्टर का बताया था कैसे बनाना है, जो कॉन्जुगेटेड पोजीशन पे हाइड्रोजन है उस हाइड्रोजन को रिमूव करके इनॉल फॉर्म बनाना है। सेम काम हमने यहाँ पर भी किया है, इस पोजीशन से हाइड्रोजन को हमने हटाया है। तो तीन स्ट्रक्चर आपको इनॉल फॉर्म के मिल गए, क्लियर है। अब इसमें सबसे ज्यादा स्टेबल कौन है, तो उसके बारे में सबसे पहली बात तो क्या हो जाएगी कि आपका यहाँ पे एक्सटेंडेड कॉन्जुगेशन है, करेक्ट। याद करिए पिछले क्लास में हमने ये एक्सेप्शन केस बताया था जिसमें इनॉल फॉर्म ज्यादा स्टेबल हो गया था, बहुत ज्यादा स्टेबल हो गया था, इतना स्टेबल कि वो कीटो फॉर्म से भी ज्यादा स्टेबल हो गया। तो यहाँ पर देखिए एक्सटेंडेड कॉन्जुगेशन है, करेक्ट, और यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्ड भी। That mean सबसे ज्यादा स्टेबल कौन हो गया? थ्री। इसमें कोई शक नहीं। तो order, stability order of enol देखते हैं, तो सबसे ज्यादा स्टेबल है थ्री। उसके बाद आगे आएंगे, उसके बाद आगे आएंगे तो आप देखेंगे कि वन और टू में ये दो स्ट्रक्चर को कंपेयर करना है, करेक्ट। ये दो स्ट्रक्चर को कंपेयर करना है, आपको बताना है स्टेबिलिटी ऑर्डर। तो स्टेबिलिटी किस चीज से बताएंगे? इस ग्रुप से आप बताएंगे। तो देखिए बहुत सिंपल सी चीज है, आपको क्या बताना है इन दोनों के बीच में स्टेबिलिटी। आप खुद से सोचें, कार्बन और ऑक्सीजन का बॉन्ड ज्यादा स्ट्रांग होता है या कार्बन और कार्बन का बॉन्ड ज्यादा स्ट्रांग होता है? जाहिर सी बात है, organic chemistry के पहले ही क्लास में हमने ये चीज जानी थी कि कार्बन और कार्बन के बीच में बहुत ज्यादा स्ट्रांग बॉन्ड बनता है, इसीलिए उसकी कैटेनेशन प्रॉपर्टी आती है। तो this bond is much stronger than this bond. Clear है? इसमें कोई दिक्कत नहीं, लॉजिक क्लियर है। तो ज्यादा स्टेबल कौन हुआ? वन। उसके बाद कौन आएगा? टू। वैसे भी नहीं सोचना है आपको तो दूसरे तरह से सोच सकते हैं। देखिए ये चीज और ये चीज तो कॉमन हो गई, करेक्ट। ये सी एच थ्री है जो कि प्लस आई शो करेगा, और ये O C two H five है जो कि माइनस आई शो करेगा, करेक्ट। ये कॉमन ग्रुप है, ये कुछ भी हो सकता है, उससे मेरे को मतलब नहीं, करेक्ट। और इसको चाहिए इलेक्ट्रॉन, तो देखिए ये एक्सेप्टर हो गया जो इलेक्ट्रॉन को खींच रहा है अपने तरफ, ये डोनर हो गया जो कि इलेक्ट्रॉन को दे रहा है, इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है अपने तरफ। तो जाहिर सी बात है ज्यादा स्टेबल कौन हो गया, वन। कोई दिक्कत? देखिए मैं फिर से बोल रहा हूं, जो एक्चुअल रीजन है वो इसका बॉन्ड एनर्जी से आया है। कार्बन कार्बन बॉन्ड स्ट्रॉन्गर होता है, कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड वीकर होता है, इसीलिए ये स्ट्रक्चर ज्यादा स्टेबल है, ये स्ट्रक्चर कम स्टेबल है। वैसे याद रखने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, कोई कंफ्यूजन नहीं। तो मेंशन करेंगे थ्री वन टू, ये आपका स्टेबिलिटी ऑर्डर ऑफ इनॉल हो गया, कोई दिक्कत नहीं। अब आपको पता है स्टेबिलिटी ऑर्डर ऑफ इनॉल को अगर देखें तो जो स्टेबिलिटी ऑर्डर ऑफ इनॉल का ऑर्डर होता है वही आपका इनॉल कंटेंट का ऑर्डर होता है। तो ऑर्डर ऑफ इनॉल कंटेंट क्या हो जाएगा, थ्री वन टू। सबसे ज्यादा इनॉल कंटेंट थ्री में, क्यों? क्योंकि ये बहुत ज्यादा स्टेबल हो गया है। क्यों स्टेबल हुआ है? हाइड्रोजन बॉन्डिंग है और एक्सटेंडेड रेजोनेंस। इन दोनों में बॉन्ड एनर्जी का डेटा कंपेयर हुआ तो हमने ये पाया कि फर्स्ट स्ट्रक्चर ज्यादा स्टेबल है सेकंड स्ट्रक्चर से। क्लियर है? या फिर ऐसे समझ सकते हैं कि ये जब कॉमन स्ट्रक्चर है तो आपको क्या देखना है, कार्बन इस ग्रुप के साथ इसका बॉन्ड, और कार्बन कार्बन बॉन्ड ज्यादा स्ट्रांग होता है then carbon oxygen bond. Clear है? कोई भी तरीका है वो याद रखने का, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि ये स्ट्रक्चर ज्यादा स्टेबल है, ये स्ट्रक्चर कम स्टेबल है। क्लियर? तो आपका ऑर्डर ऑफ इनॉल कंटेंट क्या हो जाएगा, थ्री फिर वन फिर टू। क्लियर है? अब इसी चीज को मैं थोड़ा जनरलाइज कर रहा हूं। जनरलाइज करके अगर देखें तो मैं एक जनरल स्टेटमेंट लिखता हूं जो कि आपके काफी काम आ सकता है। आगे के क्वेश्चन में हम इस जनरलाइजेशन का यूज करेंगे, बार बार ये बॉन्ड एनर्जी का डेटा हम डिस्कस नहीं करेंगे, ठीक है। जनरलाइजेशन क्या है? Replacement of a keto group by an ester group decreases enol content। मतलब अगर आप किसी कीटोन वाले ग्रुप को एस्टर ग्रुप से रिप्लेस कर रहे हैं, that means C C bond को सी ओ बॉन्ड से आप रिप्लेस कर रहे हैं, तो आपका इनॉल कंटेंट घटेगा। क्लियर है? यही चीज है यहाँ पे स्टेटमेंट, लॉजिक सिंपल सा है, सी सी बॉन्ड बहुत ज्यादा स्ट्रांग होता है then C O bond. Clear? तो इस पॉइंट को बहुत अच्छे से ध्यान में रखेंगे, replacement of a keto group by an ester group decreases enol content. Clear? चलिए इस पे बेस्ड एक और क्वेश्चन बनाते हैं, आपको और ज्यादा आसानी से क्लियर हो जाएगा। ठीक है, पहले ये नोट करेंगे और अगला क्वेश्चन बनाते हैं। देखिए बच्चों, जो अगला क्वेश्चन है आपके लिए वो कुछ ये है, आपको सेम काम करना है, find order of enol content. आपके सामने तीन स्ट्रक्चर्स हैं, एक ही जैसे दिख रहे हैं, लेकिन यहाँ पर एक छोटा सा डिफरेंस कर दिया है मैंने। यहाँ पे कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड है, उसको रिप्लेस कर दिया है कार्बन कार्बन बॉन्ड से। इधर सेम है, यहाँ पर दोनों जगह मैंने क्या कर दिया है, कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड को रिप्लेस कर दिया है कार्बन कार्बन बॉन्ड। तो आप प्रोसेस प्रोसीड वैसे ही करें जैसे आपको बताया था। पहला काम आप करें कि सबका इनॉल फॉर्म बना लें, जो सबसे स्टेबल इनॉल फॉर्म है वो बना लें। चलिए बनाते हैं, आप भी ट्राई करें, मैं भी बनाता हूं। तो C H three O O H C H C double bond O O C H three. ठीक है, यहां पर देखेंगे अगर तो ये क्या हो जाएगा, C H three C O H C H C double bond O O C H three. यहां पर क्या हो जाएगा, C H three O H C H C double bond O C H three. तो तीनों का मैंने इनॉल फॉर्म बना दिया है। आपको क्या करना है, तीनों की स्टेबिलिटी चेक करनी है। तो इस बार हम वो वाला काम नहीं कर सकते, हाइड्रोजन बॉन्ड और ये एक्सटेंडेड कॉन्जुगेशन रेजोनेंस, क्योंकि वो काम तीनों में हो रहा है। आप देखें तीनों में कॉन्जुगेशन है और सेम कॉन्जुगेशन है, एग्जैक्टली सेम कॉन्जुगेशन है। Lone pair, single bond, double bond, ये conjugation, single bond, pi bond. यहां पर भी वही चीज दिख रही है, यहां पर भी वही चीज दिख रही है। तो हाइड्रोजन बॉन्ड वाला फैक्टर और एक्सटेंडेड कॉन्जुगेशन वाला फैक्टर दोनों में एग्जैक्टली बराबर है, दोनों में कोई चेंज नहीं है, तीनों स्ट्रक्चर में दोनों फैक्टर बराबर काम कर रहे हैं। तो अब आप स्टेबिलिटी कैसे कंपेयर करेंगे?
देखिए सिंपल सा तरीका है, मैंने आपको थोड़ी देर पहले जनरलाइज स्टेटमेंट बताया था। जनरलाइज स्टेटमेंट क्या है? जब भी कीटो फॉर्म को एस्टर से रिप्लेस किया जाए, जब भी कीटो फॉर्म को एस्टर से रिप्लेस किया जाए, इनॉल कंटेंट घटेगा। इनॉल कंटेंट घटेगा मतलब स्टेबिलिटी ऑर्डर भी घटेगा। क्लियर है ये चीज? तो सीधे सीधे मेरे को इनॉल कंटेंट निकालना है, मैं सीधे उस जनरलाइजेशन को अप्लाई करता हूं। उस जनरलाइजेशन को अप्लाई करें अगर, तो आप देखें यहां पे दोनों तरफ क्या है, कीटो फॉर्म था, करेक्ट। तो सबसे ज्यादा इनॉल कंटेंट किसमें होगा, थ्री में। उसके बाद आपने सेकंड स्ट्रक्चर में क्या किया, इस कीटो फॉर्म के एक एंड पे आपने O C S three लगा दिया है, कार्बन सी सी बॉन्ड हटा के सी ओ बॉन्ड जोड़ दिया है, एस्टर बना दिया। अब एक एंड पे एस्टर बना तो इनॉल कंटेंट घटा, यहां पे दोनों एंड पे एस्टर लगा दिया है, इनॉल कंटेंट और घट जाएगा, तो ऑर्डर क्या आएगा, ऑर्डर आपका आएगा three greater than two greater than one. Order of enol content. कोई कंफ्यूजन है इस चीज में, आप आराम से इनको नोट कर सकते हैं। अब हम टॉपिक में आगे बढ़ सकते हैं, मिटा रहे हैं। देखिए इनॉल कंटेंट हमारा पहला फैक्टर था स्टेबिलिटी ऑफ इनॉल, जो कि हमने कर लिया। आप स्टेबिलिटी ऑफ इनॉल कंपेयर करेंगे, जिसकी ज्यादा स्टेबिलिटी उसका इनॉल कंटेंट ज्यादा। सेकंड फैक्टर था हमारा टेम्परेचर। तो टेम्परेचर का इफेक्ट समझने के लिए आप क्या करें, मैं एक एग्जांपल से ही समझाता हूं आपको। एग्जांपल आपका सिंपल सा केस लेते हैं, C H three C double bond O C H two C double bond O C H three. ये क्या हो गया, कीटो फॉर्म। इसको आपने कन्वर्ट किया इनॉल फॉर्म में, तो आपको क्या मिला, C H three C O H सी एच थ्री, ये क्या था? इनॉल फॉर्म था। यहां पर आपको ये चीज पता है कि इनॉल फॉर्म ज्यादा स्टेबल है। क्यों ज्यादा स्टेबल है enol form? Hydrogen bond form हो रहा है और एक्सटेंडेड कॉन्जुगेशन है। क्लियर? आपने क्या किया, तीन डिफरेंट टेम्परेचर ले लिए। चलिए मान लेते हैं फाइव डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर उठाया आपने, फाइव डिग्री सेल्सियस पे इनॉल कंटेंट आपको मिला एक्स परसेंट। फिर फिफ्टीन डिग्री सेल्सियस पे आपने उठाया, चेक किया इनॉल कंटेंट, आपको मिला वाई परसेंट। पच्चीस डिग्री सेल्सियस पे आपने उठाया तो आपको मिला जेड परसेंट इनॉल कंटेंट। तो मैं आपसे क्वेश्चन ये पूछ रहा हूं कि एक्स, वाई और जेड का ऑर्डर क्या होगा, एक्स बड़ा होगा या वाई बड़ा होगा या जेड बड़ा होगा, इनका आपस में ऑर्डर क्या होगा, ये चीज आपको बतानी है। क्वेश्चन क्लियर है? टेम्परेचर पे डिपेंडेंस हम देख रहे हैं इनॉल कंटेंट का। तो सबसे पहले हम ये चीज सोचेंगे कि इनॉल कंटेंट किन किन वजह से स्टेबिलिटी अक्वायर कर रहा था। तो किन किन वजह से कर रहा था? सबसे पहला पॉइंट जो हमारा था, enol form acquired stability due to, पहला पॉइंट हाइड्रोजन बॉन्ड इंट्रामोलिकुलर बन रहा था, second point resonance extended resonance हो रहा था। क्लियर है? ये दोनों फैक्टर के वजह से आपका ये स्ट्रक्चर इनॉल फॉर्म ज्यादा स्टेबल हो रहा था। लेकिन आप जैसे ही टेम्परेचर बढ़ाएंगे टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो वीकर फोर्सेस, वीकर इंटरैक्शंस टूटने लगते हैं। टेम्परेचर बढ़ाने का मतलब क्या है, आप एनर्जी दे रहे हैं, एनर्जी जब देंगे तो वीकर इंटरैक्शन टूटेंगे, जब वीकर इंटरैक्शन टूटेंगे तो हाइड्रोजन बॉन्ड ब्रेक होगा, हाइड्रोजन बॉन्ड बनने की टेंडेंसी घटेगी। तो आप खुद से सोचिए, हाइड्रोजन बॉन्ड तो सबसे ज्यादा किसमें होगा, फाइव डिग्री सेल्सियस में हाइड्रोजन बॉन्ड होगा, तो सबसे ज्यादा स्टेबल कौन हो गया, फाइव डिग्री सेल्सियस पे इनॉल फॉर्म। उसके बाद फिफ्टीन डिग्री सेल्सियस पे, क्योंकि थोड़े बहुत हाइड्रोजन बॉन्ड टूटे, पच्चीस डिग्री सेल्सियस पे और ज्यादा हाइड्रोजन बॉन्ड टूट गए।
करेक्ट। बाकी सेकंड पॉइंट आता है रेजोनेंस के बारे में बात। तो रेजोनेंस तो तीनों में हो रहा है, अभी भी कॉन्जुगेशन तो लूज किया नहीं है, तो इस फैक्टर का बहुत ज्यादा इफेक्ट नहीं हो रहा रेजोनेंस का, लेकिन हाइड्रोजन बॉन्ड का बहुत ज्यादा इफेक्ट हो रहा है, जिसके वजह से आपका इनॉल कंटेंट लोअर टेम्परेचर पे हायर है और हायर टेम्परेचर पे लोअर है। That means अगर आप इनॉल कंटेंट का ऑर्डर लिखें तो x greater than y greater than z आएगा। क्यों आएगा ऐसा? क्योंकि रीजन लिख लेंगे, tendency to form hydrogen bond decreases with increase in temperature. कोई कंफ्यूजन? एक एग्जांपल से आपको टेम्परेचर इफेक्ट समझ में आ जाना चाहिए, टेम्परेचर किस किस चीज को इफेक्ट कर रहा है और वो चीजें इनॉल कंटेंट को कैसे इफेक्ट कर रही है। कोई कंफ्यूजन? मिटाएंगे। अब हम लोग थर्ड फैक्टर पे आने वाले हैं, एक बार जल्दी से इसे नोट करें। थर्ड फैक्टर जो आपका था वो था आपका सॉल्वेंट। सॉल्वेंट पे इनॉल कंटेंट कैसे डिपेंड करता है, तो सेम एक, एक एग्जांपल से ही देखते हैं, सेम ही एग्जांपल ले लेते हैं, सी एच थ्री, ये इनॉल में जाएगा तो क्या बनेगा, मीडियम आप सबसे पहले गैस फेज में करा लें, इनॉल कंटेंट देखें एक्स परसेंट है मान लेते हैं, फिर आप मीडियम चेंज करके वाटर कर दिए, और इनॉल कंटेंट मान लेते हैं वाई परसेंट हो गया। तो अब आपको बताना है, सेम क्वेश्चन है, x बड़ा है या y बड़ा है। यहाँ पे इस एग्जांपल से ही काफी हद तक क्लियर हो जाएगा कि आपको क्या सोचना है, ठीक है। तो थोड़ा सा दिमाग लगाएं। वेरी गुड, आप सोच रहे हैं कि वाटर में हाइड्रोजन बॉन्ड फॉर्म करने की टेंडेंसी और बढ़ जाएगी, राइट? क्यों? क्योंकि वाटर खुद भी हाइड्रोजन बॉन्ड फॉर्म करता है। बिल्कुल सही सोच रहे हैं आप। तो x बड़ा होना चाहिए या y बड़ा होना चाहिए? इसका आंसर है ये समझने में कि when water is used as solvent, जब वाटर को सॉल्वेंट की तरह यूज किया जाएगा तो ये जो कीटो फॉर्म है ये खुद वाटर के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं बनाएगा, बिल्कुल बनाएगा ये हाइड्रोजन के वाटर के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड। और जब ये खुद हाइड्रोजन बॉन्ड बनाएगा तो क्या ये इनॉल फॉर्म में कन्वर्ट होना चाहेगा? जब ये खुद हाइड्रोजन बॉन्ड बना रहा है तो खुद में एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी गेन कर रहा है। जब खुद में एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी गेन कर रहा है तो इनॉल फॉर्म में क्यों जाएगा? ये तो खुद ही स्टेबल हो गया बहुत ज्यादा, राइट? तो when water is used as solvent, enol content, या एक्सप्लेनेटरी वे में लिख लेते हैं, when water is used as solvent, tendency to go in enol form decreases. Enol form में जाना ही नहीं चाहेगा क्योंकि आपका जो कीटो फॉर्म है वही बहुत ज्यादा स्टेबल हो गया, राइट? तो इनॉल फॉर्म में नहीं जाना चाहेगा तो इनॉल कंटेंट क्या होगा? जाहिर सी बात है डिक्रीज करेगा। Therefore enol content decreases. कोई कंफ्यूजन? मेरे हिसाब से मीडियम का इफेक्ट क्लियर है। पोलर प्रोटिक मीडियम यूज करेंगे जो हाइड्रोजन बॉन्ड यूज बना सकता है तो वो कीटो फॉर्म को ही ज्यादा बढ़ाएगा, इनॉल फॉर्म को घटा देगा, इनॉल कंटेंट को घटा देगा। यही चीज यहाँ पे कहना चाह रहे हैं। कोई कंफ्यूजन है? तो स्टेबिलिटी वाला फैक्टर क्लियर, टेम्परेचर वाला फैक्टर क्लियर, सॉल्वेंट वाला फैक्टर क्लियर, कोई कंफ्यूजन है? आगे बढ़ते हैं।
Next आपका जो टॉपिक आने जा रहा है वो है प्रोसेस ऑफ इनोलाइजेशन। अभी तक हमने इनॉल फॉर्म बना रहे थे, लेकिन वो मैकेनिज्म क्या फॉलो करता है, कैसे होता है, कैसे कन्वर्ट होता है कीटो फॉर्म इनॉल फॉर्म में, इस बारे में हमने बात नहीं करी। तो वही चीज अभी समझते हैं कि क्या फैक्टर है जो काम करेगा, कैसे आपको इनॉल फॉर्म बनाने हैं, कब आपका, जैसे किसी किसी केस में हमने देखा कि दो इनॉल फॉर्म बने, तो कौन सा इनॉल फॉर्म कब वैलिड होगा, ये सारी चीजें अभी हम लोग पढ़ेंगे प्रोसेस ऑफ इनोलाइजेशन। तो सबसे पहला पॉइंट लिख लेते हैं, enolization can be acid और base catalysed. That means enolization जो प्रोसेस है वो होगा कब होगा, जब कोई एसिड छोटा थोड़े मात्रा में कुछ एसिड प्रेजेंट हो या थोड़े मात्रा में कुछ बेस प्रेजेंट हो, तब ये इनोलाइजेशन का प्रोसेस हो जाएगा। ठीक है, अब सबसे पहला देखते हैं एसिड कैटलाइज्ड इनोलाइजेशन। जब भी एसिड कैटलाइज्ड इनोलाइजेशन होगा तब आप क्या करेंगे, देखते हैं, एग्जांपल से ही समझते हैं। कीटो फॉर्म है, आपने इसके सामने H plus लाए, देखिए एसिड कैटलाइज्ड है, that means आपके पास मीडियम में क्या प्रेजेंट होगा, H plus present होगा। अब यहां पे किसी के पास लोन पेयर है जो H plus को डोनेट कर सकता है, H plus को अट्रैक्ट कर सकता है, H plus से बॉन्ड बना सकता है। तो आप सब कहेंगे हाँ सर, ऑक्सीजन के पास तो लोन पेयर है, तो इसका इस्तेमाल कर सकता है, ये इस्तेमाल कराइए। क्या बनाए, C H three C, clear. अब खुद से सोचो, ऑक्सीजन पे प्लस चार्ज स्टेबल होगा नहीं होगा, तो क्या करेगा, जो इधर का पाई बॉन्ड था उसको अपने पास खींच लेगा, तो इस पाई बॉन्ड को खिंचवा दीजिए इधर, खिंचवाए तो क्या बना आपका, C H three C O H plus C H three.
ये स्ट्रक्चर बनेगा। क्यों? क्योंकि पाई बॉन्ड खींच लिया। अब इस कार्बन के पास पहले इलेक्ट्रॉन था, लेकिन इस ऑक्सीजन ने जब इलेक्ट्रॉन को खींच लिया तो इस कार्बन पे कैसा चार्ज आ गया? Plus charge. ऐसा स्ट्रक्चर बनेगा। अब सोचें, प्लस चार्ज तो कार्बन पे भी स्टेबल नहीं होगा, और आपको पता है H plus क्या है, कैटालिस्ट, कैटलिस्ट का काम कर रहा है, और कैटलिस्ट खुद कभी रिएक्शन में पार्ट नहीं लेता है, मतलब रिएक्शन के शुरू में और एंड में कैटलिस्ट जैसा का तैसा रहता है। That means यहां से आपको H plus निकालना है, तो आप क्या करेंगे, हाइड्रोजन लेंगे, इस हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन को आप यहां पे डाल देंगे और ये H plus अलग हो जाएगा। तो आपका स्ट्रक्चर क्या बन जाएगा, C H two. तो इससे और इससे हम लोग थोड़ी देर पहले तक ये चीजें डायरेक्टली कर रहे हैं, ठीक है। तो आपको कीटो फॉर्म से इनॉल फॉर्म लिखना आता है, मैं बस आपको बता रहा हूं वो क्या मैकेनिज्म फॉलो करता है, एक एक स्टेप क्या होगा, तब जाके वहां से आप यहां पहुंचे। ये आपका कीटो फॉर्म हुआ, ये आपका इनॉल फॉर्म हुआ, ठीक है। यहां पे माइनस एच प्लस लिख लें, क्लियर। अब खुद से सोचो, लास्ट स्टेप में आपका हाइड्रोजन रिमूव हो रहा है। आपको पहले भी बताया है कि कभी भी चीजें अपने आप को स्टेबल करना चाहेंगी, तो अगर आपके पास एक से ज्यादा ऑप्शन है H plus हटाने के, एक से ज्यादा, जैसे यहां पर क्या था, इधर से भी हटा सकते थे, इधर से भी हटा सकते थे H plus, दोनों कॉमन है तो किसी से भी हटा लिया, कोई दिक्कत नहीं हुई। लेकिन अगर आपका सिमेट्रिक नहीं रहता, दो ऑप्शन रहते, तो आपको हाइड्रोजन उधर से हटाना है जो कि ज्यादा स्टेबल प्रोडक्ट दे। क्लियर है? कोई कंफ्यूजन? एक एग्जांपल करेंगे, आपको और ज्यादा क्लियर आ जाएगा। आप ये पहले नोट करें, I hope note कर लिया होगा आपने। मेंशन करेंगे यहां पे नोट में करके, in acid catalyzed enolization Stability of enol is the driving force. Product उस डायरेक्शन में जाएगा जिसमें ज्यादा स्टेबल इनॉल बन रहा हो। That means that enol is formed which is more stable. वो इनॉल बनेगा जो ज्यादा स्टेबल हो। अगर आपके पास दो ऑप्शन है तो जो ज्यादा स्टेबल इनॉल है वही बनाएंगे, कम स्टेबल वाला नहीं बनाएंगे। क्लियर है पॉइंट? जब भी एसिड कैटलाइज्ड इनोलाइजेशन होगा तो जल्दी से मेंशन करें इस पॉइंट को। अब आ जाते हैं हम नेक्स्ट पॉइंट पे। एसिड कैटलाइज्ड तो हमने कर लिया, this is done. अब हम आ जाते हैं बेस कैटलाइज्ड इनोलाइजेशन पर। मिटाया जाए। सेकंड मेथड है आपका बेस कैटलाइज्ड इनोलाइजेशन। बेस के प्रेजेंस में आप इनॉल बना रहे हैं, तो इस चीज को भी समझेंगे आप। सेम ही एग्जांपल करते हैं कि आपको कंफ्यूजन नहीं हो। ये है सबसे पहला काम, आपने क्या किया, इसको बेस के प्रेजेंस में डाला। बेस को हम OH माइनस से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। I hope इसमें कोई बहुत दिक्कत वाली बात नहीं है। अब ये क्या है, OH माइनस क्या है? बेस। आपको पता है बेस क्या होता है, बेस क्या काम करता है, what is base? Base वो होता है जो H plus को एक्सेप्ट करे, जो H plus से रिएक्शन करे और वाटर बनाए, करेक्ट? तो आप क्या करेंगे, इस बेस को H plus से रिएक्ट कराएंगे, ठीक है? तो this base will react with H plus. ये बेस जो है H plus से रिएक्ट करेगा, एसिड बेस रिएक्शन होगा, H plus मिलेगा OH माइनस से और वाटर बनाएगा, ठीक है? तो बेस किससे रिएक्ट करेगा, आप खुद से सोचें। आपके पास दो एसिड, एक कोई एक बेस है उसका आप रिएक्शन करा रहे हैं, दो तीन एसिड, H C L हो गया और मान लीजिए फॉर्मिक एसिड हो गया। फॉर्मिक एसिड वीक है, H C L strong है, तो किससे रिएक्शन करेगा बेस? जाहिर सी बात है जो स्ट्रॉन्गर है, जो ज्यादा एसिडिक है उससे रिएक्शन करेगा पहले बेस। क्लियर है? तो यहां पर आप क्या देखेंगे, बेस रिएक्ट कर रहा है H plus से, कौन सा H plus? तो लिखेंगे that H plus is removed first which is more acidic। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस चीज को ध्यान रखेंगे। कौन सा H plus हटाना है आपको? रिमूव का मतलब रिएक्ट विथ OH माइनस। तो कौन सा H plus remove करेंगे आप, रिएक्ट करेंगे आप, जो ज्यादा एसिडिक, जो ज्यादा एसिडिक है वो पहले बेस से रिएक्ट कर रहा था। अभी एग्जांपल दिया आपको H C L और फॉर्मिक एसिड का। आपने भी यही सोचा था कि H C L ज्यादा रिएक्ट करेगा, जल्दी रिएक्ट करेगा, क्यों? क्योंकि ज्यादा स्ट्रॉन्गर एसिड है। वही काम आप यहां पे करेंगे, वही लॉजिक आप यहां पे लगा रहे हैं। डन। तो इस पॉइंट को बहुत ही इंपॉर्टेंट मार्क करके इसको नोट में रख लें, ठीक है। चलिए अब थोड़ा मैकेनिज्म पे आते हैं, इसके मिटाते हैं इसको। तो मैकेनिज्म पे आए तो आपने क्या किया, यहां पर तो सारे हाइड्रोजन बराबर हैं, सब बराबर एसिडिक है, तो किसी भी हाइड्रोजन को रिमूव कर सकते हैं आप। ये OH माइनस है, इसने क्या किया, H plus को खींच लिया वाटर बनाने के लिए। ये इलेक्ट्रॉन कहां गए, H two के पास गए, कार्बन के पास गया, C H two के पास। क्या बना आपका, C H two minus C double bond O C H three बना। कोई कंफ्यूजन? अब ये कॉन्जुगेशन में है, करा दीजिए। क्या आया, C H two double bond O minus C H three. Clear? अब वापस से क्या हुआ, आपने वाटर का प्रेजेंस रखा, वाटर के प्रेजेंस में रिएक्शन कराया, तो ये क्या करेगा, आपको पता है O पे माइनस चार्ज है, बेस का काम कर रहा है, ये वापस से क्या करेगा, H plus remove करेगा, ये चीज बाहर जाएगी। आपको ये तो मैंने बता दिया था बेस क्या है, कैटलिस्ट है, तो रिएक्शन के शुरू में जैसा था वैसे ही लास्ट में रहेगा। That means O H minus produce होना पड़ेगा। आपका स्ट्रक्चर क्या बन गया, C H two C O H C H three। ये आपका कीटो फॉर्म हो गया, ये आपका इनॉल फॉर्म हो गया। कोई कंफ्यूजन है?
तो ये था आपका बेस कैटलाइज्ड इनोलाइजेशन, ठीक है। इस बेस कैटलाइज्ड इनोलाइजेशन में आपको क्या ध्यान रखना था? ध्यान ये रखना था कि इस प्रोसेस में जो आप हाइड्रोजन रिमूव कर रहे हैं, वो हाइड्रोजन जो रिमूव होगा वो ज्यादा एसिडिक जो हाइड्रोजन है वो पहले रिमूव होगा, कम एसिडिक बाद में होगा। क्लियर? कोई कंफ्यूजन? फिर से नोट में करके लिख लें। In base catalyzed enolization, more acidic H plus is removed first. जो ज्यादा एसिडिक हाइड्रोजन है उसको पहले रिमूव करो। क्लियर? कोई कंफ्यूजन? तो मेरे हिसाब से प्रोसेस ऑफ इनोलाइजेशन काफी हद तक क्लियर होगा। ये कोई बहुत भारी चीज नहीं थी, सिंपल सी चीज थी। आपको मोस्टली मैंने एसिड बेस रिएक्शन ही करवाया है। क्लियर? मिटाते हैं इस चीज को, एक क्वेश्चन बनाते हैं। क्वेश्चन से आपको थोड़ा और क्लियर हो जाएगा कि क्या करना है। जैसे क्वेश्चन लिखें, आपके पास जो स्ट्रक्चर है, जो कीटो फॉर्म है, वो ये है, ठीक है। आपने क्या किया, H plus H two O, O H minus H two O। H plus H two O का मतलब क्या है? H plus मतलब एसिड है, तो this is acid catalyzed enolization. This is your O H minus है, that means base catalyzed enolization. इसमें एसिड कैटलाइज करना है, उसमें बेस कैटलाइज करना है। आप यहां पर देखें, आपके पास फिर से दो ऑप्शन है, पाई बॉन्ड हो गया ये, सिंगल बॉन्ड हाइड्रोजन, तो एक ये पोजीशन इसको ए मान लेते हैं, पाई बॉन्ड सिंगल बॉन्ड यहाँ पे हाइड्रोजन, इसको पोजीशन बी मान लेते हैं।
तो एसिड कैटलाइज में आपको क्या करना था? ज्यादा स्टेबल इनॉल बनाना था, करेक्ट। ज्यादा स्टेबल इनॉल कब बनेगा? जब इस कार्बन और बी के बीच में डबल बॉन्ड हो या इस कार्बन और ए के बीच में डबल बॉन्ड हो। जाहिर सी बात है इसके और बी के बीच में हो। More substituted alkene is more stable. तो आप प्रोडक्ट क्या बना रहे हैं यहाँ पे एसिड कैटलाइज्ड में? C H three O H C H C H three। क्यों? क्योंकि more stable enol is formed, ज्यादा स्टेबल इनॉल बनाना है। क्लियर? आपके पास दो ऑप्शन थे एसिड कैटलाइज्ड के लिए, आपने कौन सा ऑप्शन चुना जो ज्यादा स्टेबल प्रोडक्ट बना रहा है? इसका केस डन, ठीक है। उसके केस पे आते हैं, उसके केस पे देखेंगे तब आपको क्या चेक करना पड़ेगा? बेस कैटलाइज्ड है। बेस किससे रिएक्शन करेगा? एसिड से। तो कौन सा एसिड पहले रिएक्ट करेगा? जो ज्यादा एसिडिक होगा, जिसका स्ट्रेंथ ज्यादा होगा। तो आपको कंपेयर करना पड़ेगा, ये हाइड्रोजन और ये हाइड्रोजन, इन दोनों में ज्यादा एसिडिक कौन है, ये आपको कंपेयर करना पड़ेगा। तो कौन है ज्यादा एसिडिक? लगाइए अपना जीओसी का नॉलेज और बताइए कि ज्यादा एसिडिक है ये hydrogen, more acidic, less acidic है ये हाइड्रोजन, करेक्ट? ठीक है। तो मोर एसिडिक हाइड्रोजन को आप पहले रिमूव करेंगे तो क्या प्रोडक्ट बनाएंगे आप? C H two C O H C H two C H three. Clear? कोई कंफ्यूजन है? मेंशन कर लेंगे। More acidic hydrogen is removed, mention कर लिया आपने। अब इसको मिटाते हैं, एक और क्वेश्चन देते हैं जो कि आप घर पे करेंगे। क्लियर? क्वेश्चन कुछ इस टाइप का है, ये नोट कर लिया होगा। C H three C double bond O C H two C double bond O C H three। ये आपका क्वेश्चन है, आपको एसिड कैटलाइज्ड इनोलाइजेशन करना है और एक प्रोडक्ट बनाना है।
और बेस कैटलाइज भी करना है और आपको प्रोडक्ट बनाना है। ये काम आपको घर पे करना है, आप आराम से समय लेकर करेंगे। क्लियर है? अब हम लोग टॉपिक में आगे बढ़ते हैं, हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं। नोट करेंगे, I hope ये नोट कर लिया होगा आपने। अब हम लोग अपने अगले टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। उससे पहले एक पॉइंट मेंशन कर लेंगे, through enolization all the conjugated hydrogen can be used. Conjugated का मतलब at alpha carbon. सारे यूज हो सकते हैं, बस पॉइंट आपको समझना ये है कि एसिड कैटलाइज्ड में क्या होता है कि आपको स्टेबल इनॉल बनाना है, और बेस कैटलाइज्ड में क्या होता है आपको मोस्ट एसिडिक हाइड्रोजन को पहले रिमूव करना, पहले वाला स्टोरी। क्लियर? ठीक है, हम अपने अगले टॉपिक की तरफ आते हैं। अगला टॉपिक है हमारा आइसोटोप एक्सचेंज। ये बेसिकली एक तरह से एप्लीकेशन आप कह सकते हैं। थोड़ा इंट्रोडक्शन के बाद आपको एप्लीकेशन बताते हैं। आइसोटोप एक्सचेंज, तो सबसे पहला पॉइंट हम समझते हैं, there are three isotopes of hydrogen. पहले आइसोटोप को H से रिप्रेजेंट करते हैं जिसको हम प्रोटियम बोलते हैं, दूसरे को हम D से रिप्रेजेंट करते हैं जिसको हम ड्यूटेरियम बोलते हैं, तीसरे को हम T से रिप्रेजेंट करते हैं जिसको हम ट्रीटियम बोलते हैं। तो H, D और T क्या है एक दूसरे के आइसोटोप्स। तो सबसे पहला पॉइंट तो हमें ये समझना है। क्लियर है? अब कुछ एक रिएक्शंस होते हैं, कुछ एक चेंजेस होते हैं, आपको ये पढ़ना है आइसोटोप का एक्सचेंज हो रहा है, तो वही रिएक्शन आपको एक्सप्लेन करते हैं। P H O H ये क्या है? फेनॉल कैसे रिप्रेजेंट होता है?
इस चीज को हम पी एच से रिप्रेजेंट करते हैं। खैर उस बारे में हम नहीं आएंगे। पी एच ओ एच जो है, जब आप इसको डी टू ओ में डालते हो, जब आप इसको डी टू ओ में डालते हो तो क्या होता है, पी एच ओ एच, आपको पता है ये भी हाइड्रोजन बॉन्ड बना सकते हैं, ये भी हाइड्रोजन बॉन्ड बना सकते हैं, तो इन दोनों के बीच में क्या होता है, इंटरैक्शन होता है। फिनॉल का हाइड्रोजन और डी टू ओ का ऑक्सीजन, फिनॉल का ऑक्सीजन और ड्यूटेरियम, इन सब के बीच में क्या बना आपस में, हाइड्रोजन बॉन्ड। जब ये बॉन्ड बना तब क्या होता है कि ये बॉन्ड काफी स्ट्रांग होने लगता है और ये बॉन्ड एक्सचेंज हो जाते हैं, टूट के एक्सचेंज हो जाते हैं। तो आपका फाइनली फॉर्म क्या हो जाता है, P H O D plus H O D. कोई कंफ्यूजन? ये चीज तो आपको क्लियर है, पी एच ओ एच था तो अगर ड्यूटेरियम डी टू ओ डालेंगे तो क्या होगा, इन दोनों के बीच में हाइड्रोजन बॉन्ड होगा, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में हाइड्रोजन बॉन्ड फॉर्म होगा। वही काम हमने कराया है। इस प्रोसेस के दौरान हमेशा क्या होता है, मतलब मोस्टली रिवर्सिबल चेंज है ये, क्या होता है, आइसोटोप का एक्सचेंज हो जाता है। डी टू ओ से फिनॉल में आ गया या फिनॉल से डी टू ओ में चला गया, ये एक्सचेंज पॉसिबल होता है। क्लियर? तो this is your isotope exchange. कोई दिक्कत? तो सबसे पहले समझते हैं कि कंडीशन क्या है आइसोटोप एक्सचेंज होने का। एक छोटा सा टॉपिक है, जस्ट आपको एप्लीकेशन वाला पार्ट बताने के लिए मैं बता रहा हूं। Condition for isotope exchange. Isotope exchange कब होगा? वाटर तो हमेशा रहता है, लेकिन हर केस में आपका सी एच फोर रहेगा और एच डी टू ओ रहेगा तो आपका आइसोटोप एक्सचेंज होगा क्या? नहीं होगा। तो वही है, किस कंडीशन में आप आइसोटोप एक्सचेंज कराएंगे, किस कंडीशन में आप आइसोटोप एक्सचेंज नहीं कराएंगे। तो कंडीशन बहुत ध्यान से याद रखें, hydrogen must be protic. Protic का मतलब है एसिडिक होना चाहिए।
अब एसिडिक कैसे पहचानेंगे? तो कार्बन के साथ अगर हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है तो एसिडिक नहीं है। क्यों? क्योंकि कार्बन बहुत ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव नहीं है, आपको हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी चाहिए तब जाके एसिडिक होगा। ऑक्सीजन के साथ हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है तो ऑक्सीजन क्या है? हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव है। क्या करेगा? हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन अपने पास खींचेगा। जब इलेक्ट्रॉन खींचेगा तो हाइड्रोजन पे क्या डेवलप होगा? Plus charge, plus charge, H plus, H पे प्लस चार्ज जनरेट हो रहा है, that means ये एसिडिक बन रहा है, तो this one is acidic. उसी तरह से नाइट्रोजन के साथ हाइड्रोजन का जोड़ लीजिए, नाइट्रोजन भी हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव है, ये भी एसिडिक हो गया। कोई भी हैलोजन के साथ हाइड्रोजन जोड़ लीजिए, ये भी एसिडिक हो गया। कोई confusion? That means hydrogen must be attached to a highly electronegative group. Hydrogen जो है वो हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव ग्रुप के साथ अटैच होना चाहिए। जैसे यहां पर इस केस में देखें, हाइड्रोजन किससे अटैच था? ऑक्सीजन से, एसिडिक हाइड्रोजन है। डी टू ओ में किससे अटैच था? ड्यूटेरियम किससे अटैच था? ऑक्सीजन से। तो ये ड्यूटेरियम भी एसिडिक हो गया, ये हाइड्रोजन भी एसिडिक हो गया। तो अगर ऐसा कंडीशन फुलफिल हो रहा है तो मेरा आइसोटोप एक्सचेंज हो सकता है। और आइसोटोप एक्सचेंज आप साइंस से समझ रहे होंगे, ये चीज रिवर्सिबल होती है। जैसे फेनॉल से डी टू ओ को ट्रीट करके आप पी एच ओ डी ये बनाए, उसी तरह से इन दोनों को वापस से ट्रीट करा के रिवर्सिबल वे में आके फेनॉल आप वापस से बना सकते हैं, कोई बड़ी चीज नहीं। क्लियर? कोई कंफ्यूजन? अब पॉइंट ये है, एक बार मिटा लें इसको।
समझेंगे इस चीज को, आइसोटोप एक्सचेंज का जो हो रहा है इनोलाइजेशन के थ्रू क्या एप्लीकेशन। तो C double bond O P H रख लेते हैं, पी एच का मतलब फिनाइल होता है, अभी आपको बताया। कार्बन है यहाँ पे C H three C H three H, ठीक है। क्या ये हाइड्रोजन एसिडिक हाइड्रोजन है? नहीं। क्यों नहीं है? क्योंकि ये हाइड्रोजन कार्बन से अटैच है। तो आइसोटोप एक्सचेंज कांड अगर इस हाइड्रोजन के लिए तो हम बोल सकते हैं आइसोटोप एक्सचेंज नहीं होगा, लेकिन आपने क्या किया, इसको डी टू ओ में डाला, एसिडिक मीडियम रखें बेसिक मीडियम रखें कोई फर्क नहीं पड़ता है, एसिडिक डी टू ओ में डाला, मान लेते हैं एसिड कैटलाइज है, एसिडिक डी टू ओ में डाला, तो मीडियम प्रेजेंट है एसिडिक, क्या होगा, कीटो फॉर्म है, इनोलाइजेशन होगा, कन्वर्ट करें इनॉल फॉर्म में, तो P H O H ये हुआ। अब यहां पर देखें ये हाइड्रोजन जो है ये क्या है, ऑक्सीजन से अटैच हो गया है। जब ये ऑक्सीजन से अटैच हो गया है तो क्या ये एसिडिक बन गया? बिल्कुल बन गया। तो क्या ये आइसोटोप एक्सचेंज कर सकता है? बिल्कुल कर सकता है। तो यहां पे आइसोटोप एक्सचेंज हो सकता है, आइसोटोप एक्सचेंज हो सकता है, ठीक है। तो आपने क्या किया, यहाँ पे डी टू ओ डाला, आइसोटोप एक्सचेंज करा दिया, करा दिया आपने, क्या बना, P H C O D C H three C H three बन गया। अब आप क्या करें, ज्यादा स्टेबल कौन सा फॉर्म होता है, कीटो फॉर्म होता है, उसमें वापस से कन्वर्ट होगा, कन्वर्ट होगा तो वापस से क्या बनेगा, P H C double bond O C। अभी टॉटोमराइजेशन होगा तो ड्यूटेरियम आगे यहाँ पे जुड़ेगा, तो यहाँ पे D आ जाएगा, C H three C H three. Clear? तो यहां पर देखें आइसोटोप एक्सचेंज कांट अकर, ये हमने मेंशन किया था, क्यों किया था? Because hydrogen is not acidic, hydrogen acidic नहीं है, इसलिए हमने क्या बोला था, आइसोटोप एक्सचेंज कांट अकर। लेकिन आप यहां से यहां देखें क्या दिख रहा है आपको, hydrogen is replaced with deuterium, that means hydrogen या isotope exchange has occurred through enolization. That means ये स्टेटमेंट जो मैंने लिखा था आइसोटोप एक्सचेंज कांट अकर, ये गलत हो गया। आइसोटोप एक्सचेंज हो रहा है, कैसे हो रहा है? इनोलाइजेशन के थ्रू। क्लियर है? तो आइसोटोप एक्सचेंज कराने का इनोलाइजेशन भी एक तरीका हो सकता है, यही मैं बताना चाह रहा हूं, यही है एप्लीकेशन ऑफ Tautomerism एक छोटा सा। क्लियर? कोई कंफ्यूजन? तो ये प्रोसेस क्या था? टॉटोमेराइजेशन। ये प्रोसेस क्या था? टॉटोमेराइजेशन। क्लियर है? आइसोटोप एक्सचेंज इनिशियली हमने क्या बोला, एसिडिक हाइड्रोजन है, तो एसिडिक हाइड्रोजन नहीं है तो फिर आइसोटोप एक्सचेंज नहीं हो सकता, ये हम इनिशियली गेस लेकर चले थे। लेकिन यहां पर हम क्या देख रहे हैं, टॉटोमेराइजेशन हुआ, टॉटोमेराइजेशन के थ्रू आपका क्या हुआ, आइसोटोप एक्सचेंज हुआ, और वापस से आप देख सकते हैं कि आइसोटोप एक्सचेंज ओरिजिनल स्ट्रक्चर में हो चुका है। क्लियर? कोई कंफ्यूजन? I hope काफी हद तक क्लियर होगा ये क्या चल रहा है। मेंशन कर लिया है, मिटाते हैं।
यहाँ पे एक पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है ध्यान रखने के लिए, isotope exchange of all enolizable hydrogen can occur. जितने इनोलाइजेबल हाइड्रोजन एटम हैं सबका एक्सचेंज हो सकता है। अभी जो हमने एग्जांपल किया उसमें एक ही हाइड्रोजन था, वहां पर दो होते तो दोनों के दोनों ड्यूटेरियम में कन्वर्ट कर सकते थे by two series of enolization. दो अलग अलग इनोलाइजेशन होता, दोनों बार आइसोटोप एक्सचेंज होता और ये दोनों जो इनोलाइजेबल हाइड्रोजन थे वो ड्यूटेरियम में बदल सकते थे। कोई कंफ्यूजन? तो ये थी मोटा मोटी आपके tautomerism की स्टोरी। tautomerism का थ्योरी इतना ही है, बाकी कुछ क्वेश्चंस हैं, क्वेश्चंस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अगले क्लास में हम क्या करेंगे, आठ दस क्वेश्चंस उठाएंगे और वही आपके सामने डिस्कस करेंगे। I hope आज का लेक्चर काफी लेंदी हो गया है, काफी लंबा हो गया है और काफी सारा इंफॉर्मेटिव हो गया है। तो आप इस वीडियो को क्या करें, एक दो बार पढ़ें, एक दो बार देखें और इनमें जो क्वेश्चंस या रिएक्शंस मैंने कराए हैं वो आप खुद से करें। जो जनरलाइजेशंस आपको बताई हैं वो तो पक्के से याद रखनी है। क्लियर? तो आज के लिए हम इतना ही रखते हैं। Thank you.